मेरा नाम है Lakshya Datta और आप सुन रहे हैं Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai, पार्ट फोर्टीन, Ruk Ja O Dil Deewane. क्या ज़रूरत है प्यार करने की? क्या प्यार कोई अंतिम मंजिल है जो हर रिश्ते को हासिल करनी होती है? और उन लोगों का क्या जिनका रिश्ता है, जिस रिश्ते में वो खुश हैं, जिस रिश्ते में वो एक दूसरे से कोई मांगे नहीं रखते, कोई उम्मीद नहीं रखते, हमेशा साथ रहने के झूठे वादे नहीं करते, उन रिश्तों का क्या? क्या वो रिश्ते किसी प्यार भरे रिश्ते से कम पूरे हैं? क्या ऐसा नहीं हो सकता कि वो रिश्ता प्यार वाले रिश्ते से ज्यादा मजबूत है? ऐसा तो नहीं कि प्यार बस एक कमजोरी है जो सिर्फ रिश्तों को नहीं, इंसानों को भी बदल देती है। बस कुछ ऐसी ही बातें सोचता था मैं अठारह उन्नीस की उम्र में, क्योंकि उस वक्त मैं सिर्फ बढ़ना चाहता था, घटना नहीं। और इस सफर में मेरे साथ एक खूबसूरत साथी थी, माया। हम दोनों की मंजिलें एक थी या अलग, हम इस बारे में नहीं सोचते थे। बस सोचा सिर्फ ये था कि जब तक हमारा रास्ता एक है, हम एक हैं। कॉलेज के छह महीने निकल गए थे और ये तो पता चल गया था कि हमारे बीच प्यार के सिवाय सब कुछ था। मैं जानता था कि मैं क्यों ऐसा सोचता हूं। अभी तक लाइफ में तीन लड़कियों से प्यार किया था। पहली को बता नहीं सका, दूसरी को बताया और फिर छोड़ दिया, और तीसरी ने मुझे छोड़ दिया। और ये जो माया के साथ शुरू किया था, ये तो अब तक का सबसे आसान सपना था। दूसरा मौका था। प्यार व्यार के चक्कर में पड़कर मैं इस सपने को वक्त से पहले तोड़ना नहीं चाहता था। हाँ, लेकिन एक बात कभी-कभी मेरे दिमाग में आती थी, सिर्फ कुछ पलों के लिए, लेकिन आती थी।
माया क्या चाहती है? क्या वो सच में इस बेनाम रिश्ते, हॉलीवुड के स्टाइल में कहें तो फ्रेंड्स विद बेनिफिट्स, क्या वो ऐसे रिश्ते से खुश है? उस वक्त मेरे पास इस सवाल का एक ही जवाब था। माया मुझसे प्यार नहीं चाहती थी, क्योंकि उसे मेरे प्यार की ज़रूरत नहीं थी। शायद किसी के भी प्यार की ज़रूरत नहीं थी। ये जवाब सही था या गलत, मुझे कभी पता नहीं चला। लेकिन ये सवाल धीरे धीरे मुझसे पूछे बिना मेरे मन में और जगह लेता जा रहा था। लेकिन इस बात का एहसास अभी काफ़ी दूर था। वैसे Priya, एक अजीब सी फीलिंग आई अभी। मैंने अब तक तुम्हें अपनी ज़िंदगी की ये जो कहानियाँ सुनाई हैं, मैं नहीं जानता कि इन सबको सुनकर तुम्हें कैसा लग रहा है। बात यह है कि इन कॉलेज की यादों को दोहराकर ऐसा लग रहा है कि मैं उन दिनों को फिर से जी रहा हूँ। मैंने जब से वो दिन जिए हैं उनके बारे में दोबारा सोचा नहीं है। और उन दिनों की बात यह है कि उनमें बहुत सारी अच्छी यादें हैं, लेकिन कुछ दर्द देने वाली यादें भी हैं। और जिन यादों में दर्द है, जो इतने सालों से एक बक्से में बंद पड़ी हैं, मैंने शायद उनको इतनी ताकत दे दी है कि अब वो मेरी इन अच्छी यादों को भी बुरा बना रही हैं। और सच में तो यहाँ भी गलती मेरी ही है, क्योंकि मैं जब इन्हें अच्छी यादें समझकर बना रहा था, असल में वो एक खुदगर्ज लड़के की ख्वाहिशें थी। उस लड़के को लगता था कि वो सब सीख चुका है, कि वो सब जानता है, लेकिन ये सोच उसकी चालाकी नहीं, बदकिस्मती थी। और वो लड़का किसी के प्यार के लायक नहीं था।
आ, तो कॉलेज के फ़र्स्ट ईयर का आखिरी दिन था। हम कुछ आठ दस दोस्त गाड़ियाँ लेकर कसौली निकल गए। माया भी साथ थी। उस छुट्टी में दूसरी रात मैंने थोड़ी ज़्यादा पी ली थी। Priya, मेरे पापा ने मुझे आज तक कुछ करने से रोका नहीं। वो जानते थे कि कॉलेज में, दिल्ली में सब कुछ होता है। लेकिन कॉलेज शुरू होने से पहले उन्होंने मुझसे एक बात कही थी कि बेटा, ज़िंदगी में कभी सिगरेट नहीं पीना, क्योंकि तुम्हें जो भी लगेगा कि सिगरेट तुम्हें देती है, वो उससे कहीं ज़्यादा तुमसे तुम्हारी जान लेती है। लेकिन मैंने तुमसे कहा था ना, मैं कॉलेज आया था अपने कल को भुलाकर, और उस रात बातों बातों में एक दोस्त ने सिगरेट का डब्बा निकाला और मुझसे पूछा। जब मैंने मना नहीं किया तो उसने एक चला दी और मुझे पकड़ा दी। वो आधी सिगरेट पीकर मुझे कोई मज़ा नहीं आया और फिर मैं सोने के लिए अपने कमरे में पहुँचा। माया ने कमरे में घुसते ही स्मेल को पहचान लिया। तो उसने मुझसे पूछा, क्या तुमने अभी सिगरेट पी है? और ये माया ज़्यादा सीरियस नहीं होती थी, लेकिन जब होती थी तो मुझे तो थोड़ा डर लगता था। लेकिन मैं उस वक्त नशे में था, तो मैंने बिना सोचे कह दिया, नहीं, वो लोग पी रहे थे, मैं बस उनके साथ खड़ा था। फिर माया ने मुझसे कहा, तुमने अपने पापा से वादा किया था ना कि तुम कभी सिगरेट को हाथ नहीं लगाओगे। मैंने अपनी आँखें नीचे करी और कुछ नहीं कहा। फिर माया ने कहा, वादा तोड़ना तुम्हारे लिए कोई नई बात नहीं है। मैंने अपनी आँखें ऊपर करी तो देखा कि माया की आँखों में आँसू हैं और उस एक पल के लिए वो वही माया थी जिसे मैंने पाँच साल पहले जग्गी के गेट पर खड़ा देखा था।
मेरे कुछ कहने से पहले माया ने मेरे हाथ को पकड़ा और मुझसे पहली बार कुछ मांगा कि हम कभी भी एक दूसरे से झूठ नहीं बोलेंगे। वो हमारे इस रिश्ते का पहला और आखिरी नियम था, जो आने वाले वक्त में हम में से एक तोड़ने वाला था। मेरा नाम है Lakshya Datta और आप सुन रहे हैं Launchora का पॉडकास्ट Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai. ये एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे बताइए इंस्टाग्राम पर at L A K S H Y A dot D और वहाँ आपको मेरी बायो लिंक में मिलेंगे मेरे और Launchora के बाकी सारे podcast as well as links to our online store जहाँ आप मेरे बनाए कुछ प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं to support me and my podcast. Priya की कहानी अभी बाकी है। मिलते हैं अगले एपिसोड में, जिसका नाम है पार्ट फिफ्टीन, लाख कर ले तू इनकार सजना।